इसे बनाने के लिए हमें घर के वेस्ट कुछ मटेरियल चाहिए, जैसे कि ये शादी वगैरह का इनविटेशन कार्ड जो आता है, वो कलरफुल होते हैं इसलिए। इसके अलावा आप मार्बल पेपर, कलर पेपर कोई भी यूज़ कर सकते हैं, या ग्रीटिंग कार्ड वगैरह का होता है, कोई भी ऑप्शनल है ये। फिर आपको एक चाहिए कार्डबोर्ड, जो हमारे शर्ट वगैरह शॉपिंग में या फिर कार्टून बिस्किट वगैरह का जो होता है उसमें आपको मिल जाता है। फिर चाहिए वुल और ग्लू। ये सारी चीज़ें हमारे घर में अवेलेबल होती हैं और इन चीज़ों की हेल्प से ही हम लोग ये बनाने वाले हैं। और आप लोग इसे बना के अपनी मम्मी को gift करने वाले हैं, जैसे कि मेरी बेटी ने ये gift किया। तो मैं सोचती हूँ कि आप सभी बच्चे ऐसा कर सकते हैं, थोड़ी बहुत मम्मी का हेल्प लेकर। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये एक कार्ड का, ये पेपर का टुकड़ा हम लोग लेंगे, इसे हम लोग कट करेंगे और इस तरीके से हम लोग इसको इस शेप में इस तरीके से हम लोग काट लेंगे। जितने पीसेस का भी हम लोग बना सके, इलेवन का, नाइन का, थर्टीन का, जैसा आप बड़ा बना सकते हो या छोटा, तो मे बी नाइन का अच्छा होता है, तो ऐसे नाइन पीसेस हम लोग काटेंगे। उसके बाद फिर हम लोग पेपर का एक टुकड़ा कट करेंगे। जो वाइट पेपर आपके घर में पुराने जेरोक्स पेपर होंगे तो उसका भी इस, इसी जैसे उस शेप में काटा उसी हिसाब से हम लोग काटेंगे। अब इन दोनों का क्या करना है वो मैं आगे बताती हूँ। अब हमने ये कट किया हुआ पेपर लिया, इसके देखिए लास्ट में हमने ऐसा पेन रखा, इसको ऐसे रोल कर रहे हैं और रोल करने के बाद हम लोग इसके लास्ट मोमेंट में देखिए ऐसे ग्लू लगाएंगे और ग्लू लगाने के बाद इसे पेस्ट कर दिया ऐसे। देखिए ऐसे पेस्ट करने के बाद हम लोग क्या देख रहे हैं, ये ऐसा ये रोल ऑन टाइप का हो गया, जैसा ऑलरेडी मैंने यहाँ रेडी करके रखा हुआ है। ये इस तरीके का शेप में आएगा। देखिए वाले पेपर को हम लोग देखिए कैसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद आइसक्रीम शेप में इसे फिर हम लोग ग्लू लगाएंगे। ग्लू लगाने के बाद उसके लास्ट पॉइंट में उसे ग्लू लगाकर हमने उसे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद देखिए इस शेप में वो आ जाएगा। यहाँ मैंने ऑलरेडी ऐसा बहुत सारा बना के रखा हुआ है, वो इस शेप का होगा। ऐसे हम लोग बना के फिर हमने वो कार्डबोर्ड लेना है, एक सर्कल शेप ड्रॉ करना है। वो ड्रॉ करने के लिए आप कंपास का यूज़ कर सकते हैं या फिर गोल कुछ भी आपके घर में हो उसको लेकर, ये ऑलरेडी मैंने शेप करने के बाद इसको कट कर लेंगे तो ऐसा निकलेगा। ये देखिए वुल का हम लोगों ने काटा है। ये इसकी जो लेंथ है वो सवेरे डिफरेंस होंगे। सबसे लंबा ये है जैसे, तो आपने फोर फिंगर ऐसे लेंगे, फोर फिंगर के डिफरेंस में आपको बनाना है।
ये देखिए फोर फिंगर से, अब उससे थोड़ा छोटा। तो आपको जितने पीसेस का बनाना है, आप उस हिसाब से ऐसे नाइन या इलेवन रेडी कर सकते हो। ऐसे इसके देखिए टॉप पॉइंट में हम लोगों को एक गांठ बनाना है, जिससे कि वो जो हम लोगों ने पेपर का वो बनाया है, वो नीचे की तरफ़ नहीं सरके। तो ऐसे गांठ बनाने के बाद आप इसे कट करके एक शेप दे देंगे। इसके लिए हम लोग सीज़र का इस्तेमाल करेंगे। पेन की हेल्प से। ये जो वाइट हम लोगों ने आइसक्रीम कोन टाइप का बनाया है, उसमें इसको से करके हम लोगों को यहाँ टिप से निकालना है और ऐसे। फिर ये जो गांठ लगाया हमने, वो इसके एंड में हो जाएगा। ये रेड वाला या कोई भी कलर ऐसा बनाया है जो, इसे हम लोग यहाँ से निकालेंगे। इस तरीके से रेडी हो गया। अब ये रेडी होने के बाद हमने वो जो सर्कल शेप में कार्डबोर्ड काट के रखा था, उसमें हम एक छेद बनाएँगे। इसको थोड़ा ये करने के लिए इसको पेन से हम लोग डिप करेंगे। पेन से डिप करने के बाद ये वुलन वाली छोर में ऐसे पेन को लगा के एंड then इसमें इन करना है। और वो ऐसा बन जाएगा। और इसके बाद आपको इसी तरीके से आपने नाइन या इलेवन जो भी बनाया है, अदर्स को इसमें ऐड करेंगे और वो फिनिश होने के बाद, रेडी होने के बाद इसका ऐसा लुक होगा। फिर आपने मिडिल में यहाँ, मैंने ऑलरेडी यहाँ लगा के रखा है, वुल का मार्क होता है तो यहाँ पे कोई भी एक आप बड़ी सी मम्मी की स्टिकर लगा सकते हो और इस सर्कल शेप में Happy mother's day लिखकर आप अपनी मम्मी को gift कर सकते हैं। Thank you my all viewers सभी से मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you so much.